Hello friends, welcome to my channel learn with richa. मैं आज के इस वीडियो में control system के लेक्चर्स स्टार्ट कर रही हूँ। तो बेसिकली मैं इसमें आपको टॉपिक्स बताऊँगी कि क्या-क्या टॉपिक्स मैं इसमें कवर करूँगी। फर्स्टली फर्स्ट वन क्या है, इसका इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन मैं इसमें बताऊँगी कि क्या control system होता है और इसके कितने टाइप्स होते हैं। सेकंड क्या है, इसकी मैथमेटिकल मॉडलिंग है। थर्ड है transfer, transfer function, block diagram and signal flow graph. Fourth one क्या है, feedback characteristic of control system. Fifth है टाइम डोमेन एनालिसिस। सिक्स्थ है control system components. Seventh है stability analysis of control system. Eighth one is your root locus. Ninth is frequency domain analysis. Tenth is compensators and eleventh is state variable approach. Firstly सबसे पहले आज मैं इंट्रोडक्शन से स्टार्ट कर रही हूँ, करती हूँ कि control system होता क्या है और इसके कितने टाइप्स होते हैं। So basically what is control system. Control system होता क्या है? control system एक ऐसी क्वांटिटी ऑफ, अ, होती है मशीन, मैकेनिज्म और अदर इक्विपमेंट में जो अपन उसको कैसे मेंटेन करना है और अल्टर्ड करना है वो इसमें बताया गया है। मतलब जो भी आप सिस्टम पे इनपुट दोगे वो कंट्रोल फॉर्म में आउटपुट में आपको कैसे मिलेगा वो था, वो होता है control system. बेसिकली एक सिस्टम होता है। इसका एग्जाम्पल में आता है driving system of an automobile. किसी भी ऑटोमोबाइल का ड्राइविंग सिस्टम कैसे वर्क होता है और जो भी ऑटोमोबाइल की स्पीड होती है उसका हम फंक्शन कैसे हम उसको कंट्रोल करते हैं वो इस फॉर्म में दिया, अ, बताया गया है कंट्रोलिंग मैकेनिज्म में। तो जो डिज़ायर्ड स्पीड होती है वो आपकी मेंटेन होती है, कैसे अचीव्ड होती है वो पूरी कंट्रोलिंग प्रोसेस के थ्रू control system के अंदर डिफाइन करा जाता है। तो बेसिकली इसमें क्या-क्या हम बता सकते हैं, ऑटोमोबाइल ड्राइविंग सिस्टम में एक्सेलरेटर आता है, कार्बोरेटर आता है एंड इंजन व्हीकल। ये पूरा सिस्टम क्या है, control system के अंदर आता है। बेसिकली कंट्रोलिंग एक्शन का एग्जाम्पल क्या होता है, जैसे हम रूम में अगर हमें रूम टेम्परेचर को सेट करना है तो, अ, उसमें क्या होता है, स्विचिंग की प्रोसेस से हम उसको सेट करते हैं। बेसिकली हमको ऑन करना है कि ऑफ करना है, अ, जो भी हमारी हीटिंग अप्लायंस है। तो जो होता है पावर सप्लाई होता है अप्लायंस का, या तो स्विच ऑन होता है तो उससे क्या होता है टेम्परेचर लो हो जाता है। स्विच ऑफ में क्या होता है हमारा टेम्परेचर बढ़ जाता है। तो जो, अ, ये भी सिस्टम के बारे में जो बताया गया है कि जो आपकी एप्लीकेशन है पावर की उसका क्या ड्यूरेशन होता है, बेसिकली हम रूम के टेम्परेचर को कैसे कंट्रोल करते हैं, ये पूरी मैकेनिज्म कंट्रोल एक्शन में, अ, इसके एग्जा-, एग्जाम्पल के थ्रू इसमें एक्सप्लेन करी जाती है। और हाउएवर इसका जो फर्दर रिक्वायरमेंट है कि जो आपका एक्चुअल रूम टेम्परेचर और, और जो आपको आउटपुट में रूम टेम्परेचर मिल रहा है उसको हम कैसे डिफरेंस, डिफ्रेंशिएट करते हैं, इसमें बेसिकली क्या एरर हम क्या एरर आती है, क्या कंट्रोलिंग मैकेनिज्म में एरर आती है और जो जो भी एरर आती है वो पूरे इसको हम सही करके जो भी हमें आउटपुट में मिलता है वो हमें कंट्रोल्ड आउटपुट मिलता है that is room temperature के फॉर्म में। उसके बाद जो आई डिस्क्रिप्शन मैंने आपको पूरा बताया है, पूरे रूम टेम्परेचर के बारे में बताया है और इसमें क्या है, room temperature has no control on the input and control action is purely based on the sort of predetermined calibration only. और इसमें टोटली क्या है, जो भी आपका कंट्रोल एक्शन है वो कैसे अफेक्ट होता है, फीडबैक से अफेक्ट होता है। तो हमें इसमें टू टाइप्स के कंट्रोल सिस्टम पढ़ना है, open loop and close loop control system. Basically what is open loop systems? तो ओपन लूप सिस्टम क्या होते हैं, एक simplest and most economical type control system होता है जिसमें कोई भी फीडबैक हम यूज़ नहीं करते हैं। इसमें बेसिकली वेरियस एग्जांपल्स होते हैं ओपन लूप सिस्टम के, विदाउट फीडबैक होता है। ये सिंपली सिस्टम होता है कि जो भी हम इनपुट में इसमें देंगे वही हमें कंट्रोल फॉर्म में आउटपुट में मिलेगा। तो इसके बेसिकली क्या फोर एग्जांपल्स दिए हुए हैं यहाँ पर, traffic light controller, electric washing machine, automatic coffee server and then bread toaster. ये बेसिकली इसका डायग्राम के थ्रू इसको समझाया गया है, जो इसका ब्लॉक डायग्राम है। इसमें बेसिकली क्या है, हम सबसे पहले आपका रेफरेंस इनपुट है, ये वाला रेफरेंस इनपुट है जो आर टी के फॉर्म में है, इसको हम क्या देंगे, कंट्रोलर पे इसमें हम इनपुट देंगे, कंट्रोलर में इनपुट देंगे। उसके बाद क्या होगा, कंट्रोलर हमारा एम्पलीफायर के एम्पलीफायर की तरह वर्क करेगा। इसका वर्क मैं आपको और आगे बताऊंगी। इसके बाद क्या है, जो भी हमको इस इसका आउटपुट मिलेगा एक्चुएटिंग सिग्नल होगा। एक्चुएटिंग सिग्नल को हम ई ऑफ टी से डिनोट करेंगे। ये जो एक्चुएटिंग सिग्नल है वो हमारा कंट्रोल्ड प्रोसेस में जाएगा और कंट्रोल्ड प्रोसेस में जाने के बाद हमको जो आपका वेरिएबल मिलेगा सी ऑफ टी के फॉर्म में हमें इसका आउटपुट मिलेगा। तो बेसिकली ये वाला ये हम मैंने डिफाइन करा है, ये है block diagram of open loop control system. So basically ये वाला इसका क्या है, ब्लॉक डायग्राम मैंने आपको बताया है और ये इसके फोर फॉर्म्स के क्या हैं, इसके एग्जांपल्स हैं। इसमें विदाउट फीडबैक हम जो भी सिस्टम है उसको डिफाइन करते हैं। Are of T basically इसका रेफरेंस इनपुट होता है एंड आफ्टर that controller के जो आपको आउटपुट मिलता है वो एक्चुएटिंग सिग्नल होता है। ई ऑफ टी से इसको डिफाइन करते हैं। Then control process में हमारा जो भी जाता है और कंट्रोल वेरिएबल जो हमें आउटपुट में मिलता है वो सी ऑफ टी होता है। इसके बेसिकली और अलग अलग एग्जाम्पल्स हैं। सो फ्रेंड्स, मेरा आज का वीडियो यहीं तक था। आप अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Thank you.